लोगडाउन 3.2 को लेकर शनिवार को केंद्रिय मंत्री प्रकाश जावडेकर ने बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि 4 मई से देश का आधा हिस्सा पूरी तरह चालू हो जाएगा। उन्होंने उम्मीद जदाई कि शायद कोरोना का सबसे बुरा दौर खत्म हो चुका है लेकिन फिलहाल इस बिमारी के लिए कोई वैक्सीन नहीं है और जब तक कोई टीका नहीं मिल जाता हमें COVID-19 के साथ ही जीना होगा। हमें दिशान निर्देशों को फॉलो करने के साथ ही सभी साफधानिया बरतनी होंगी। मास्क लगाना, बार बार हाथ दोना, सोशल डिस् परमन के खत्रे को रोका जा सके हाला कि उन्होंने कहा पिछले 40 दिनों में समाज ने बहुत अच्छे से सीख भी लिया है। तब तक वैक्सिनेशन नहीं निकलता तब तक यह सवाल रहेगा कि हमें कोवीड के साथ ही जीना पड़ेगा एक तरह से और यह न्यू नॉर्मल है झाले बहुत से हाथ है।